नमस्कार, आप देख रहे हैं MP Tak, मैं लोमेश कुमार गौर। हरदा में पिछले चार दिनों से हरदा के मुख्य घंटाघर बाजार पर जो ब्लास्ट के पीड़ित परिवार हैं और पीड़ित लोग हैं वो भूख हड़ताल पर और धरना प्रदर्शन करने के लिए बैठे हैं। उनके साथ सर्व समाज के लोग भी बैठे हैं। आज सोमवार को पीड़ित परिवार और सर्व समाज के लोगों के आह्वान पर हरदा नगर को बंद किया गया है। यहाँ के व्यापारियों द्वारा हरदा नगर को नगर में व्यापारियों ने समर्थन दिया और हरदा नगर बंद रहा। हम पीड़ित परिवार के लोग जो भूख हड़ताल पर शामिल हैं, हम उनसे जानेंगे कि क्या मांगे हैं और अब यहाँ पर क्यों भूख हड़ताल पर बैठे हैं।
हमारी मांगे स्पष्ट है कि जो हमारे जो मकान जो क्षतिग्रस्त हुए हैं उनका मूल्यांकन करके उचित मुआवजा दिया जाए, घायलों को वो राहत राशि दी जाए और जो मृतक हैं उनको चार चार लाख दिए, चार चार लाख में आप भी समझ रहे हो जीवन नहीं कटेगा, तो उनको भी उचित वो दिया जाए, मुआवजा दिया जाए। और ये मांगे हमारी और इसी इसी के चलते हम चार दिन से आए, पिछले चार दिनों से भूख हड़ताल पर बैठे हुए हैं।
तो कलेक्टर तो कह रहे हैं कि वो राहत राशि देने की व्यवस्था कर रहे हैं, सबको परिवार को दे रहे हैं।
वो वो बस आश्वासन दे रहे हैं, बाकी अगर जो लीगल है तो वो लिखित में कुछ दे, देना ही नहीं चाह रहे। लीगल है तो लिखित में देने की क्या दिक्कत है। आज चार दिन हो गए भूख हड़ताल पे, हम वो उन्होंने, उन्होंने बयान दिया है कि बोले यहाँ पे कोई पीड़ित है ही नहीं। अब हम क्या है अगर पीड़ित नहीं है तो।
आप भी भूख हड़ताल में शामिल हैं,
हाँ, भूख हड़ताल में है, चार रोज हो गए हैं। हमको कलेक्टर है ना लिखित में नहीं दे रहा है, लिखित में दे दे हमको आके तो हम समझ जाएंगे, नहीं तो हमारा मुआवजा दे दो।
तो आप लोगों की मुख्य मांग, जैसे इन्होंने बताया कि चार लाख रुपए मृतकों को दे रहे हैं तो उससे ज्यादा चाहिए, या पीड़ितों को कितना, आपको कितना पैसा दे रहे हैं अभी तक?
हाँ हाँ तो ज़्यादा चाहिए।
अभी तक
अभी तो अभी तो कुछ भी नहीं, एक लाख पच्चीस हजार दिए, इसमें क्या हो रहा है? अभी मम्मी की टांग अंग टूट गई, अभी एक साल नहीं चलेगी, उनकी सेवा कौन करेगा? हम काम करेंगे कि सेवा करेंगे? उनके उनके भरोसे लाख तो पैसा होना चाहिए कि एक मजदूर कर सकता है उनकी सेवा।
तो कलेक्टर तो राहत शिविर में जा रहे हैं, बात कर रहे हैं सब लोगों से।
नहीं तो हमसे कहाँ बात कर रहे हैं, हम अकेले घर से यहाँ हैं तो हमसे कहाँ बात कर रहे हैं? बात कर रहे हैं तो उनसे कर रहे हैं, हमसे करो ना यहाँ पे आके सबके सामने।
जी, आपका नाम क्या है?
पीड़ित परिवार, मेरा नाम अरुणा राजपूत है।
जी,
पीड़ित परिवार से आज चार दिन से धरने पे बैठे थे, सभी लोग बैठे हैं, अभी भी बैठे हैं, सब पूरा हरदा का समर्थन मिला और कलेक्टर साहब यहाँ दस मिनट के लिए बात करने भी नहीं आए। तो आखिर कौन सा डर उनको सता रहा है जो कि यह पीड़ित यहाँ चार दिन से बैठे हैं बेचारे, कहीं के तो बेचारे बीमार भी हो रहे, बॉटल होने लग रहे, सीरियस हो गए, उसके बाद भी कलेक्टर साहब यहाँ नहीं आए। हमारा हमारी मांग यही है कि कलेक्टर साहब आए यहाँ, हमारे से दस मिनट बात कर ले और हमारे को बाजार के मूल्य से मुआवजा दिया जाए और हमारे को लिखित में दिया जाए।
तो कलेक्टर राहत शिविर में जा रहे हैं, सब पीड़ित परिवारों से वहाँ मिल रहे हैं, वहाँ आप लोगों के जो पीड़ित परिवार हैं उनसे मिल रहे हैं, उनके साथ खाना खा रहे हैं, नाश्ता कर रहे हैं कलेक्टर।
वो हमारी एकता तोड़ रहे हैं, विश्वास दे रहे हैं, हम कैसे विश्वास कर ले? हमारे को तो लिखित में चाहिए ना। कलेक्टर साहब आए, हमारे से दो मिनट बात कर ले और लिखित में दे, दे सकते हैं।
तो प्रशासन का तो दावा है कि पीड़ित परिवारों को मुआवजा की राशि डाल दी गई है, कुछ को डाल रहे हैं, फिर भी आप लोगों का धरना प्रदर्शन।
मुआवजा की राशि सवा लाख रुपए डाली, उसमें क्या होता है? हमारा मकान तो पंद्रह लाख से बीस लाख का दो मंजिल मकान तो मेरा था, पंद्रह बीस लाख का मकान है और सवा लाख रुपए दिए हैं, उसमें क्या होगा? इतने की तो भर्ती डालती है सवा लाख की। तो हमारी मांग यही है कि बाजार के मूल्य भाव से हमारे को मुआवजा दिया जाए और कलेक्टर साहब हमारे से आके बात करें।
ये पीड़ित परिवारों का दर्द है कि कलेक्टर जब हरदा मुख्यालय पर हैं, पिछले चार दिनों से ये लोग धरना पर बैठे हैं, तो दस मिनट के लिए वो यहाँ क्यों नहीं आ रहे हैं। सवा लाख रुपए की राशि इनको दी है, उससे क्या होगा? दो मंजिला मकान इनका जर्जर ध्वस्त हो चुका है। इनको समर्थन देने के लिए सर्व समाज के लोग भी यहाँ पर मौजूद हैं। सर्व समाज की ओर से अधिवक्ता जो बड़ी नेत्री भी हैं, अवनी बंसल। अवनी जी, हम आपसे जानना चाहेंगे कि आप लोग इनको समर्थन किन बातों पर दे रहे हैं और आप इनके साथ क्यों खड़े हुए हैं, किन बातों को लेकर हैं?
देखिए, भूख हड़ताल को चार दिन हुआ है, अस्सी घंटे लगभग। ये मामले को हुए छह तारीख से अभी तक यदि काउंट करें तो कम से कम लगभग दो हफ्ते से ऊपर हो गया है। लेकिन लगातार इस समय में हमने देखा कि शासन और प्रशासन का रवैया ये नहीं है कि सच सामने आए। लगातार ही लग रहा है शासन प्रशासन की हर हरकत से कि पूर्ण तरीके से लीपापोती की जा रही है। और ये जो मामला है अभी किसी छोटे स्तर का मामला नहीं रह गया है। मेरी यहाँ पे एक बहन है, आप बैतूल से आई हैं, आपको एस डी एम ने जबरदस्ती गाड़ी में बिठाया, हाँ कि ना?
आप जी,
हाँ, हमारे मामला है, जब तक ये न्याय नहीं तोड़ेंगे तब तक नहीं जाएंगे।
क्या मामला आपका?
हमको यहाँ से ज़बरदस्ती नहीं लाए।
तो आप कौन ले गए आपको?
एस डी एम साहब है और तहसील मैडम ने भिजवाए ज़बरदस्ती यहाँ गाँव गाँव हमारे गाँव बैतूल जिले में
कहाँ भेज दिया था आपको? कहाँ? अच्छा, फिर वापस आए आप लोग।
वापस आए। जब तक ये दीदी हमारे साथ है, इस पे जब तक न्याय नहीं तोड़ेंगे तब तक नहीं जाएंगे।
तो आज पूरे हरदा ने जो बंद रखा उसके लिए हमें लगता है कि बहुत सबका आभार। पूरे हरदा ने स्वेच्छा से बंद रखा, जबकि बंद हमें पता है कि लोग जाते हैं निवेदन करने, स्वेच्छा से हर व्यक्ति ने। तो मुझे लगता है कि मैसेज प्रशासन शासन को बहुत साफ चला गया है कि पूरे हरदा के लोग जो हैं वो एकजुट हैं इस मामले में। उसके बाद भी कलेक्टर का यहाँ पे आके ना मिलना, या ये तो दिखाता है कि हमें बात ही नहीं करना है, असंवेदनशीलता। लेकिन I T I में जाके लोगों के साथ ब्रेकफास्ट करना, लोगों के साथ खाना खाना, यहाँ पे आके बातचीत नहीं करना, लगातार ये कहना कि आप लोग यहाँ जाइए वहाँ जाइए, तो यदि सब कुछ साफ है, सब कुछ सामने है और नए कलेक्टर हैं, उनका कोई हाथ और नहीं है इसमें, तो वो आके सब लोगों से यहाँ पे बात कर लें।
आप तो एडवोकेट हैं, आप जानते हैं कि प्रशासन की जो कार्रवाई है वो लिखित में चलती है, कागजी कार्रवाई चल रही है। वो कह रहे हैं कि हम जो शासन के नियम अनुसार, एन जी टी के गाइडलाइन के अनुसार हम मुआवजे के प्रकरण बना रहे हैं, राहत राशि, फिर धरना प्रदर्शन क्यों, भूख हड़ताल क्यों?
देख देखिए, आपने बिल्कुल सही बात पकड़ी कि एक लॉयर होने के नाते मुझे पता है कि सारी लड़ाइयाँ कागजी होती हैं, लेकिन अभी शासन और प्रशासन केवल आश्वासन दे रहा है आपको मुआवजा मिल जाएगा, ऐसा मिलेगा कि क्या बात है। मुख्यमंत्री ने कहा कि राजेश अग्रवाल को कड़ी से कड़ी सजा मिलेगी, लेकिन अभी तक एस पी और कलेक्टर ने तीन सौ दो का मामला क्यों नहीं बनाया उनके ऊपर? यदि तीन सौ दो हत्या का, मैं यदि किसी एक व्यक्ति को मार देती हूँ तो उस मेरे ऊपर तीन सौ दो लग जाएगा, लेकिन जिस व्यक्ति के कारण इतनी सारी हत्याएं हुई, आपने तीन सौ दो भी नहीं लगाया, आपने सारी ऐसी उसमें धाराएं लगाई जिससे उसको आसानी से जमानत मिल जाए, तो इसका मतलब लिफाफा सब तक पहुंच चुका है।
तो अब आगे की क्या रणनीति आपकी?
देखिए, हम यहाँ पे तब तक बैठेंगे जब तक हमारी न्याय की मांग पूरी नहीं हो जाएगी। इसके लिए बातचीत करना जरूरी है, हम बातचीत करने के लिए तैयार हैं, लेकिन यदि सामने वाले का दिल दिमाग साफ है तो उनको यहाँ पे आके बात करना पड़ेगा। हमारी जो मांगे हैं वो बहुत साफ हैं।
मुआवजे को लेकर है, सही आंकड़े को लेकर है, फोरेंसिक जांच को लेकर है। और दूसरी बात ये भी कि अभी तक इस पर धाराएं क्यों नहीं बढ़ी। उनका जो ड्राइवर है अमित प्रजापति, वो लगातार महिलाओं को, वो जमानत पे छूट गया है। राजेश अग्रवाल का ड्राइवर अमित प्रजापति जमानत पे आउट है और वो लगातार महिलाओं को तोड़ने की कोशिश कर रहा है, डराने की कोशिश कर रहा है। हमारे पास ऐसे भी लोग हैं जो बता देंगे कि परते साहब जो हैं वो अमित प्रजापति के साथ सामने बैठ के बात कर रहे हैं। तो ये क्या मामला चल रहा है?
जी, सर्व समाज की तरफ से आप लोगों ने भी समर्थन दिया है।
हमने सर्व समाज जो फटाका ब्लास्ट हुआ था सर्व समाज के द्वारा ये लगातार चार दिन से फटाका ब्लास्ट पीड़ित परिवार के न्याय के लिए आज हमने हरदा भी बंद किया था, लेकिन हमारी जो मांगे हैं शासन प्रशासन के द्वारा स्वीकार नहीं की जा रही।
हम्म
वो जब तक शासन प्रशासन हमारी मांगे पूरी नहीं करता जब तक आंदोलन जारी रहे।
जी जी, आप कुछ कहना चाह रहे हैं?
जी, मैं पीड़ित परिवार से हूँ। मेरी एक ही मांग है कि हमारा जो घर था तो जितने स्क्वायर फीट पे बना था उसका आज के हिसाब से उचित निर्माण मूल्य जो अभी करंट वैल्यू चल रही है वो हमको दिया जाए। जो घायल है, जो जिस हिसाब से घायल है उसको, जैसे कि अभी दीदी ने बताया उनकी मम्मी के दोनों पैरों में रॉड डली है, वो शायद अब कभी चल भी ना पाए, तो उस हिसाब से उनका मूल्यांकन करके उनको मुआवजा दिया जाए। और जो मृतक है, जैसा कि आप एन जी टी के रूल्स के अकॉर्डिंग चल रहे हैं, तो एन जी टी ने खुद कहा था कि मैं मृतक को पंद्रह लाख रुपए दिए जाएंगे, पर चार लाख दिए गए हैं, तो पंद्रह लाख रुपए उन मृतक के परिवारों को भी दिया जाए। और ये सिर्फ बोली में ये काम नहीं चलेगा, आप लिखित में दीजिए। हम नहीं बोल रहे कि आप हमको कल ही ला के दीजिए, आप एक महीने दो महीने जितना कहेंगे उतना समय आप हमको मीन्स दो महीने तीन महीने मीन्स जो आचार संहिता लगने वाली या फिर जो चुनाव है लोकसभा चुनाव, उसके पहले पहले हमारे सभी के खाते में हमारा जो उचित मुआवजा होता है वो सभी के खाते में डाला जाए।
जी, आप भी पीड़ित परिवार से हैं, क्या नाम है आपका?
हाँ, क्षमा भाई,
जी, क्या क्या कहना चाह रहे हैं?
मेरा जो घर है तीस पचास में बना हुआ है। तीस पचास में हमको दिया गया है पच्चीस हजार एक लाख। अब हमारा मकान उनके हवाले हम तोड़ने की अनुमति कैसे देंगे? जब तक हमारा मकान का पूरा पैसा हमको नहीं मिलेगा, जब तक हम कोई अनुमति नहीं देंगे।
मतलब आपका तीस पचास का मकान और सवा लाख रुपए आपको मिले
तीस पचास का मकान और डबल डबल मंजिल है और एक घर की गाड़ी थी टवेरा, पूरी काली मक हो गई वहीं पर। पूरे पीछे जो टीन धरे थे वो टीन भी पूरे उड़ गए, उसका कोई आता पता।
और, और मुआवजा राशि कितनी मिली आपको कुल?
एक लाख पच्चीस हजार कुल। इस पे से मतलब हमसे समझौता हमसे कर रहे हैं, कौन कर रहा है कलेक्टर साहब, कि तुम तुम्हारा होगा होगा थोड़ा टाइम लगेगा। तो हमको लिखित में दिया जाना तो कि हमको संतोष हो थोड़ी कि हमारी इतनी बड़ी प्रॉपर्टी हमारी बेची जा रही, जो नुकसान हुआ जो हुआ।
पीड़ित परिवारों का सीधा सीधा प्रशासन पर आरोप है कि इनका जो मकान का नुकसान हुआ है वह लाखों में हुआ है और उनको सिर्फ सवा लाख रुपए की मुआवजा राशि अभी तक दी गई है। ऐसे में ये कैसे विश्वास कर लें कि आने वाले दिनों में इनको और राशि मिल पाएगी। पीड़ितों का कहना है कि धरना स्तर पर कलेक्टर यदि एक बार आए और इनसे बात करें तो इनकी समस्याओं का निराकरण हो सकता है, शायद धरना भी समाप्त हो जाए। MP Tak के लिए हरदा से लोमेश कुमार गौर की रिपोर्ट।